मेरा जन्म ऐसी, ऐसे गरीब परिवार में हुआ था, जिसमें दो वक्त की मतलब जो है, वक्त रोटी मिलना भी मुश्किल था। ऐसे परिवार से मतलब सात जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को जन्म हुआ था और जन्म से ही घर पे कृषि कार्य था, कुछ बकरियाँ थी तो मैं बकरियाँ चराने के लिए जाता बाद ऐसे बकरियाँ चराते चराते करीब पंद्रह सोलह साल जीवन के निकल गए थे। फिर मैंने सोचा भाई पढ़ाई तो होनी चाहिए, कुछ लोग देखो पढ़ लिख करके कैसे घूम रहे हैं, क्या है। इसी दरमियान मतलब हमारे पिताजी ने भूमि विकास से बैंक ये लोन ले रखा था और उसका टाइम पर हम भुगतान नहीं कर पाते थे हमारे पिताजी। तो बैंक वाले आए, पिताजी और बड़े भाई साहब तो निकल कर के कहीं चले गए और मेरे को उन लोगों ने पकड़ लिया। पकड़ के कुछ प्रताड़ना दी, घंटा दो तीन घंटा के लिए दंड वगैरह दिया। तो उस घटना से मेरे को यह आया भाई ये लोग सोची, लेकिन उम्र अधिक हो गई थी, स्कूल में कोई भर्ती तो नहीं कर पाते थे हमारे को। तो मैंने सोचा भाई बकरियों में ही पढ़ते हैं अपन तो। तब हमारे गाँव में आर्ट स्कूल थी और वहाँ आस पास के गाँव वाले बच्चे पढ़ने आते थे। बच्चों को मैं मतलब जब उनको छुट्टी होती चार साढ़े चार बजे तो रास्ते पर रोक करके उनसे कहता भैया मेरे को पढ़ाओ। तो वो हँसते मेरे को कि भैया बकरियाँ चराता है, हम पढ़ने जाते हैं जो ही नहीं पढ़ पा रहे हैं तो कैसे पढ़ेगा। और क्या क्या किसमें पढ़ाएँ तुम्हारे पास, ना तो पाटी है ना पुस्तक है ना पेन है। फिर मेरे पास जो लकड़ियाँ थी बकरियाँ चराने की, उसमें ज़मीन पर उसको मतलब सफाई करके और उनको कहता भैया एक लाइन यहाँ लिख जाओ, मिटेगी तो मिट जाएगी, मैं तो इसको याद कर लूँगा। तो डेली डेली वो लोग ऐसे मतलब लिख जाते, क की लाइन लिखी, फिर च की लिखी, ऐसे मतलब क क कक्का सीखा, फिर बारहखड़ी सीखी और मात्राएँ भी सीख ली और धीरे धीरे मैं मतलब साक्षर हो गया। इतना साक्षर हो गया कि मैं मतलब धीरे धीरे उछल कूद के रामायण पढ़ने लग गया। और वही लगन थी मेरे भाई रामायण अपने को पढ़ना ही पढ़ना है। तो पढ़ने लग गया तो फिर मेरे रुचि जागी भाई चलो अपन रामायण तो पढ़ने लगे तो फिर और पढ़ाई भी कर सकते हैं अपन। तो हमारे यहाँ आठ के।
मुख्तार जी जो देवली एजेंसी में रहते थे, अब तो पता नहीं वो हाई सेकेंडरी यहाँ से मतलब हाई सेकेंडरी में भी रहते थे। तो उन्होंने मेरे को वहाँ बुलाया स्कूल बकरियाँ चराने के बाद शाम के वक्त, और उन्होंने कहा कि भाई आप आओ मेरे पास, मैं पढ़ाऊँगा। दो पाँच दिन मेरे मतलब मूल्यांकन किया मेरा, और उसके बाद उन्होंने कहा कि आप आठवीं की परीक्षा दे सकते हो। तो मेरे जी में और मतलब उम्मीद हो गई हाँ अपन पढ़ तो सकते हैं कुल मिला के। तो उसके बाद जो है मैंने मतलब कोशिश की भी आठवीं परीक्षा देने देने के लिए तैयार रहे अपन। लेकिन दो पाँच दिन, दस पाँच दिन पढ़ाए, ने कहा कि भैया मेरा तो यहाँ से तबादला होगा, स्टाफ के मेरे बनती नहीं है, और आपको मैं जो है एक दूनी स्कूल है, नव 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 विद्यालय, नव संस्कृत विद्यालय, उसमें भेज देता हूँ। तो कुछ चीटी लिख करके मेरे को वहाँ भेज दिया और मैं वहाँ पहुँच गया। उस स्कूल के अंदर कक्षा छः में मेरे को भर्ती किया उन गुरुजी ने दूनी के अंदर। तो कक्षा छः में साल भर पढ़ा मैं। पहले धोती छापा बांधता था, बकरी में जाता था तो, तो वहाँ जाके धोती धोती छापा उतार के उन्होंने कहा भाई पहन नेकर और बुशेट पहना मैंने। और अठारह बच्चे थे उस वक्त हम कक्षा छः में। तो एग्ज़ाम अर्धवार्षिक किया तब तक तो मैंने वो कॉपी में मेरा नाम लिख दिया, भाई अपनी कॉपियाँ गम जाएगी, कहाँ ढूंढेंगे, मेरे को क्या पता भाई रोल नंबर से कॉपियाँ ढूंढी जाती है। तो मैंने कॉपियों में नाम लिखा तो गुरुजी ने मेरे को डांटा कि भाई ऐसे नाम नहीं लिखते हैं, रोल नंबर लिखते हैं क्या। फिर वार्षिक परीक्षा तक मेरे को कुछ ज्ञान हुआ और वार्षिक परीक्षा में अट्ठारह बच्चे थे, उसमें मेरा प्रथम स्थान रहा। तो कक्षा छः पास की मैंने उन्नीस सौ इक्यासी में। और फिर मैंने गुरु जी से कहा भाई मेरे अब आठवीं में करो आप। तो उन्होंने कहा भला आदमी मैंने डायरेक्ट आपको कक्षा छः में किया है और फिर आठवीं में करूँ, ये थोड़ा ही पार पड़ेगी। फिर मैं मेरे को एक गुरुजी मिले, मतलब मलगाना पढ़ाने जाते थे वहाँ दूनी के ही हैं। तो उन्होंने वहाँ से लेकर के देवली कल्पना कॉलेज में मेरे को भर्ती करा गए वो। और कल्पना कॉलेज में उन्होंने कहा गुरुजी ने, प्रेम जी सर ने, कि आपको दसवीं की परीक्षा दिला दूंगा मैं। मैं लग गया आधार पे और उनका सहयोग रहा मेरे, और कक्षा दस का एग्ज़ाम दे लिया। बयासी के अंदर कक्षा दस में पास कर ली। और हाई सेकेंडरी देवली के अंदर ही मेरा एडमिशन हो गया। और हाई सेकेंडरी मतलब ग्यारहवीं से ही, उस वक्त ग्यारहवीं बारहवीं नहीं चलती थी, ग्यारहवीं से ही मैं रेगुलर पढ़ा।
फिर तिरपन परसेंट मैंने ग्यारहवीं पास की, फिर कॉलेज में बीएड की ट्रेनिंग की मतलब आई, लेकिन मैं वही सोचा भाई अपन बकरियों में से आए हैं, नौकरी थोड़ी छोड़ सकते हैं तो मैंने धीरे धीरे वहाँ की सब भाषा सीख ली और वहाँ के बच्चों से घुल मिल गया, वहाँ के <clears throat> फिर मैंने सोचा यार कुछ बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल नहीं आ सकते, जो पाँच सात आठ बच्चे ऐसे थे, बच्चियाँ भी थी, उनको मैंने साक्षर किया, पुस्तक पढ़ने लायक किया। एक बच्ची तो पुरोहितों की थी, अठारह उन्नीस साल की थी, तो उसके छोटे बहन भाई को छोड़ने आती थी मेरे स्कूल में, तो मैंने उसको भी पढ़ाया। से मतलब जो है उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे को ट्रांसफ़र होकर के मैं यहाँ आ गया, जियो ऑर्डर करवा करके राजकीय प्राथमिक विद्यालय भगवानपुरा में। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से मैं आज दिन तक यहाँ कार्यरत हूँ। और बच्चे भी ठीक ठीक है मेरे, जहाँ तक हो सके मैं मतलब बच्चों को मतलब हमेशा लगा रहता हूँ। मेरे पास अन्य काम नहीं हो तो फालतू बातें नहीं, बच्चों को पढ़ाता रहता हूँ। और जहाँ तक वो मतलब बच्चे, कुछ गाँव वाले कहते हैं भाई आपकी ठीक है, हमारे बच्चे ठीक है, यूँ कहते हैं गाँव वाले कहते हैं कि मेरे मेरे सर कहने से क्या पता। ये है जीवनी सर, अभी तक वहीं हूँ भगवान पास। Thank you. हाँ सर, मैंने जो है वो एक छोटी सी बात मेरे दिमाग में छुप गई मतलब लोग कहते हैं कि हाँ यूनिवर्सिटी अजमेर से ही मतलब फॉर्म लगा दिया प्राइवेट कि भाई अपन भी एम ए कर ही लेते हैं, देखा बैठे बैठे क्या करें। तो सर मैंने फॉर्म लगाया ग्यारह के अंदर, दो हज़ार ग्यारह में फॉर्म लगाया। कुछ पेपर क्लियर होते हैं, मेरे को आशा हुई। कुछ हमारे मिलने जुलने वाले थे, वो कहा यार मार साहब कहते आप दो साल में एम ए कर लोगे आराम से, अच्छे परसेंटेज से कर लोगे और हमारे से संपर्क करो आप। मैंने कहा भैया मेरी पढ़ाई से ही मैं करूँगा, तो फेल हो जाऊँगा तो कोई बात नहीं, सर्विस से लग रही मेरी, लेकिन मेरी पढ़ाई से ही करूँगा मैंने। तो इस तरह सर मैंने लगा रहा ग्यारह से बारह में एग्ज़ाम दिया, तेरह में दिया, चौदह के अंदर एक पेपर रह गया, मतलब एम ए फाइनल का इंग्लिश लिटरेचर में। पंद्रह के अंदर वो पेपर क्लियर हुआ, पंद्रह में मेरे को एम ए इंग्लिश लिटरेचर में डिग्री मिली सर। सर जो बच्चे बकरियां चराते वक्त मुझे पढ़ाया था, उन लोगों से अधिकतर बेरोजगार ही है और एक दो टीचर भी बन गए जो यहाँ हमारे आस पास ही बाद में मिले जुले थे। एक बंधु गुजरा के थे कालू राम जी गुजर तो वो वहाँ केकड़ी वकीलात के काम कर रहे हैं। उन्होंने भी एक दो बार मिले तो वो मेरे से क्या यार कि तुम हमारे मतलब हमारे से शिक्षा ली और बकरियाँ चराते चराते तू टीचर बन गया और हम तो <laughs> प्राइवेट वकील ही बन रहे हैं। तो ऐसी मतलब रही वो कुछ कुछ अधिकतर लोग मतलब वो सलारी के थे, पास में गाँव हमारे बालाजी गाँव अजमेर जिला में। वो वहीं इधर हमारे जंगल पड़ता था बकरियाँ चराने की तो वो इधर आते जाते थे, उसी से संपर्क हुआ मेरा बाड़मेर। तो ग्रामीण इलाका में हुई थी मतलब शहर के अंदर तो क्या लोग करीब करीब जाएँ भी जाएँ, अपन हिंदी बोल रहे थे अपने भारत में। लेकिन प्योर ग्रामीण इलाका था ढाणी यहीं विद्यालय मिला था मेरे को। वहाँ पहले स्टाफ होते तो भी उससे मेरे को सहयोग मिलता, लेकिन कोई स्टाफ नहीं था। मैं ही जाकर रजिस्टर ले जा करके नहर में नहीं खोला था विद्यालय को। राजकीय प्राथमिक विद्यालय ढूंढाली बालोतरा में, बागावास से दुर्गादास ये गाँव है उसके पास में, दुर्गा वो बागावास पंचायत में ही है। तो वहाँ के बच्चे जिन जिन्होंने मैंने मतलब उन लोगों का जो है पहले तो संपर्क टूट गया, कोई फ़ोन वगैरह थे नहीं। बाद में उसका मतलब जो है कुछ वो गत टाइम में जो ये सर ना मेरी वो निकाली थी ना शिक्षा विभाग में टीचर लाइन में, उससे मेरे नंबर लेकर के कुछ लोगों ने वापस संपर्क किया। अभी भी कुछ लोगों का मेरा संपर्क है। वो बच्चे पुरोहितों के थे, अधिकतर होटलें कर रहे हैं, सर्विस की होगी, लेकिन उस बच्चों से मेरा संपर्क नहीं हुआ। और जब मैं वहाँ शुरू शुरू में गया, वो बताना मैं अभी भूल गया था, बीच में दूसरी बात बताने लग गया। तो सर वहाँ की भाषा मेरे समझ में नहीं आ रही थी। वहाँ की गाँव की भाषा थी और लोकल भाषा थी। एक दो महीना तो मैं बहुत परेशान हुआ, कई बार तो रोने भी लग गया, भाई क्या करें, कहाँ आ गए। लेकिन एक ही बात याद थी मेरे को कि अपन बकरियाँ छोड़ के आए हैं और घर पे जाएँगे तो वही धंधा अपने पास, कोई दूसरा तो है ही नहीं। नसीब से पता नहीं जी कृपा से अपनी नौकरी लग गई। तो सर वो महीना दो महीना तक मैंने वहाँ जो कुछ बच्चे थे जो पहले कुछ पढ़े लिखे थे, कुछ बच्चों से मैंने संपर्क किया। कुछ वो बच्चे बोलते उसकी ट्रांसलेशन बच्चों से करवाता भाई ये क्या कह रहे हैं। और एक फौजी था भीलों के, केसाराम फौजी, वो रिटायर फौजी था, तो वो मेरे पास स्कूल के पास में ही था। तो उससे मैं।
मतलब हेल्प मिली और उन्होंने वहाँ की भाषा को समझाया। साल डेढ़ साल में वैसे मैं पूरी भाषा जानने लग गया था। यहाँ तक कि आपको बताऊँ कि मैं चुनाव ड्यूटी करने गया, वहाँ मतलब सब वार्ड मेंबर से लेके M P M L A सबका चुनाव करा गया हूँ। तो कुछ लोग वहाँ जोधपुर के थे, जो वो बाड़मेर की पहली साइड में लगा दी वहाँ ड्यूटी। वो वहाँ की भाषा नहीं समझ पा रहे थे, लेकिन मैं वहाँ के लोकल लोगों की मतलब भाषा समझ कहा, भाई आप कहाँ के रहने वाले हो? भाई मैं टोंक जिला का हूँ। अरे यार हम जोधपुर के नहीं समझ रहे, आप कैसे समझ गए? तो मैं गाँव के वो लोगों में मतलब उसमें संपर्क करता था, वहाँ उनके पास उठता बैठता था, तो धीरे धीरे सब मतलब जो समस्या हल हो गई। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आप हिम्मत रखो और लक्ष्य लेके चलो तो अपनी मंजिल तक पहुँच सकते हो। चाहे दिमाग हो, चाहे तेज हो, होशियार हो, चाहे कमज़ोर हो, लेकिन लक्ष्य लेके तो अपन लग जाते हैं। हाँ ठीक है, होशियार बच्चा मतलब जो एक दिन पाठ याद कर लेगा, तो कमज़ोर कम थोड़ी कम बुद्धि वाला तो वो दो दिन लगेगी, तीन दिन लगेंगे, लेकिन वो याद कर सकता है। तो इसी प्रकार हमारा भी हुआ कि क्यों बकरियाँ चराते ज़्यादा दिमाग वाले तो नहीं थे, लेकिन लगे रहे तो लगे रहे तो हम सफल हो गए। कुछ बच्चों की मतलब ये इधर अलवर साइड में भी दुकानें उन वहाँ के बच्चों की, कुछ बीकानेर फ़ोन करते हैं कभी बार बार वो मेरे संपर्क भी करते हैं, सर आपने पढ़ाया हमारे को और हमने पढ़ाई भी की और कुछ मतलब हमने कोई बिजनेस।